नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। बिहार विधानसभा चुनाव के रुझान तो लगातार आ रहे हैं और इस बीच ये भी पता चल रहा है कि कौन सा प्रत्याशी किस सीट से बढ़त बना रहा है और कौन से प्रत्याशी पीछे हो रहे हैं। फिलहाल एक बजकर पैंतालीस मिनट हो रहे हैं और अभी हम हाजिर हैं Muzaffarpur के उन अपडेट्स को लेकर जिन अपडेट्स में ये पता चल रहा है कि कौन से प्रत्याशी कहां से बाजी मार रहे हैं। सबसे पहले Muzaffarpur के ग्यारह विधानसभा क्षेत्रों से जीतने वाले प्रबल दावेदारों की लिस्ट हमारे हाथ में है, ये हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहला नाम जो आता है Muzaffarpur नगर से कांग्रेस के विजेंद्र चौधरी अठारह मतों से आगे चल रहे हैं। दूसरे नंबर पर गायघाट से जदयू के महेश्वर प्रसाद यादव 1805 मतों से आगे चल रहे हैं। तीसरा नंबर आता है मीनापुर से, जहां के राजद के राजीव कुमार उर्फ मुन्ना यादव इकतालीस सौ सतहत्तर यानी कि चार हजार एक सौ सतहत्तर वोटों से आगे चल रहे हैं। अब बात करते हैं बोचहां से वीआईपी के मुसाफिर पासवान की, तो बोचहां से मुसाफिर पासवान है फिलहाल 5519 मतों से आगे चल रहे हैं अपने निकटतम प्रतिद्वंदी से। सकरा से जदयू के अशोक कुमार चौधरी दो हजार छिहत्तर मतों से आगे हैं, तो वहीं कुढ़नी से राजद के अनिल कुमार सहनी पांच हजार सत्तावन मतों से आगे जा रहे हैं। उसके बाद कांटी की अगर हम बात कर लेते हैं तो कांटी से निर्दलीय उम्मीदवार अजीत कुमार हैं और अजीत कुमार सत्रह सौ बासठ मतों से फिलहाल आगे चल रहे हैं। बरूराज से बीजेपी के अरुण कुमार सिंह काफी ज्यादा मतों से आगे चल रहे हैं, 19,414। आप समझ सकते हैं कि अरुण कुमार सिंह जो हैं 19,414 मतों से बरूराज में आगे चल रहे हैं, प्रतिद्वंदी को काफी पीछे उन्होंने छोड़ दिया है। अब बात करेंगे पारू विधानसभा सीट की, तो पारू से बीजेपी के अशोक कुमार सिंह एक हजार आठ सौ तिरानवे मतों से आगे चल रहे हैं, तो वहीं साहेबगंज से वीआईपी के राजू सिंह 5,415 वोटों से फिलहाल अपने प्रतिद्वंदी को पछाड़ते नजर आ रहे हैं। बात करेंगे अब औराई से। औराई से बीजेपी के राम सूरत राय छह हजार नौ सौ पंचानवे मतों से आगे चल रहे हैं। तो Muzaffarpur के कुल ग्यारह विधानसभा क्षेत्रों का ये हाल है, जहां पर अभी अपने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी से कौन से प्रत्याशी आगे चल रहे हैं और कौन से प्रत्याशी पीछे रह गए हैं, इनके बारे में हमने आपको जानकारी दी। और लगातार जैसे ही आंकड़े निकलकर सामने आएंगे, फिलहाल एक बजकर पैंतालीस मिनट पर जो Muzaffarpur के आंकड़े सामने आए उनके बारे में हमने आपको बताया, और जैसे ही ये आंकड़े बदलते हैं और तस्वीर बदलती है वो जानकारी भी हम आपको जरूर साझा करेंगे, क्योंकि बिहार चुनाव से जुड़ी प्रत्येक खबर Live Cities आपको दिखा रहा है। सुबह से लेकर रात तक जो भी अपडेट आएंगे वो हम आपको जरूर बताएंगे। बने रहे हमारे साथ। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें। इसके अलावा आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।